Adenium के पत्तों की प्रूनिंग करना चाहिए या नहीं, आज इसी विषय पर बात करेंगे। नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। आप देख रहे हैं indian terrace gardening art और साथ ही देख रहे हैं इतने हरे भरे गोल मटोल Adenium. तो मेरे Adenium में बहुत सारे पत्ते हैं और इन दिनों देखिए फ्लावरिंग नहीं हो रही, लेकिन कुछ लोगों के में हो रही है। तो इसका क्या कारण है और क्या उपाय करना चाहिए? तो आपने कभी कहीं किसी वीडियो में देखा होगा कि क्या जिसमें Adenium के पत्तों की ग्रोथ कम की जाती है। तो ऐसा हम क्यों करते हैं? मैं आज आपको पूरा विज्ञान वैज्ञानिक तर्क देकर बताती हूँ कि जब किसी प्लांट में, खास करके Adenium की बात कर लेते हैं, दूसरे पौधों की नहीं करते अभी, पत्ते बहुत होते हैं तो वो बहुत सारा खाना बनाते हैं और खाना ज़्यादा है तो फिर ग्रोथ ज़्यादा होगी। तो फिर क्या होगा, आपके Adenium सीधे सीधे बरसात में पानी, बरसात आई और अच्छा पानी मिला और पानी में नाइट्रोजन भी होता है, नाइट्रोजन भी ग्रोथ देता है और आपके Adenium में बहुत सारे पत्ते आ गए, ग्रोथ हुई और लगातार ग्रोथ होती गई और वो ऊंची ऊंची टहनियाँ हो गई। इससे Adenium का शेप थोड़ा ख़राब हो जाता है क्योंकि ये नर्म टहनियाँ झुक के फिर नीचे की तरफ लटकने लगती हैं और इस समय बरसात में हम प्रूनिंग करने को मना करते हैं। तो यदि आप चाहते हैं कि आपकी Adenium की टहनियाँ बहुत लंबी ऊंची न जाएं तो फिर आपको उसके पत्तों की प्रूनिंग कर देना चाहिए। यदि आपका पौधा Adenium का खूब हरा भरा है और थोड़ी सी शेड में रखा है, जैसे कि बरसात से बचाने के लिए आपने किसी छज्जे के नीचे रख दिया है, तो उसे फुल सनलाइट भी नहीं मिल रही है और अगर बरसात का पानी मिल रहा है और पत्तियां बहुत हैं तो उसकी जो ऊपर की डालें वो लैगी हो जाएंगी, एक पत्ती से दूसरे पत्ते के बीच की दूरी बढ़ जाएगी, डाल में स्ट्रेंथ कम हो जाएगी और फिर पौधे की टहनी लटक जाएगी। तो आप शेप में रखने के लिए जब आप प्रूनिंग करते हैं, जैसे फरवरी मार्च में हमने इनकी हार्ड प्रूनिंग की, इनमें नया अंकुरण हो गया और अप्रैल मई होते तक इसमें टहनियाँ बन गई और अब नहीं नहीं चाहते आपकी इसकी वो टहनियाँ बहुत ऊंची जाएं, तो आप बरसात के पहले ही इसके पत्तों की प्रूनिंग कर दें। मैं नहीं करती हूँ, मैं हार्ड प्रूनिंग इसके पत्तों की नहीं करती हूँ क्योंकि मेरे पौधे डी शेप नहीं हैं। एक दो पौधे हुए हैं, मैं कभी किसी और वीडियो में दिखाऊंगी क्योंकि वो छत पर नहीं रखे हैं, वो दूसरी जगह रखे हैं और इसलिए भी वो डी शेप हुए हैं क्योंकि उनको फुल सनलाइट नहीं मिली। मेरे ये Adenium ज़्यादा पत्ते होने के बावजूद भी डी शेप नहीं हुए क्योंकि ये फुल सनलाइट में है। अगर इनको बारिश का पानी मिलता है, बहुत सारे पत्ते हैं, तब भी धूप भी मिलती है, तो धूप से कंट्रोल हो जाता है सब।
इसके अलावा पत्ते क्यों और काट देना चाहिए? देखिए, इतने घने पत्तों में बरसात के समय यदि हवा नहीं गई और मॉइस्चर बना रह गया तो ब्रांच रॉट होने का डर रहता है। तो अगर जैसे मैं काट रही हूँ ऐसे आप ऊपर के चार पांच पत्ते रखकर नीचे के टहनी के पत्ते कैंची से काट देंगे। जिस भी टूल से काट रहे हैं वो टूल स्टरलाइज होना चाहिए। उसको सैनिटाइज़र से या फिर कोई भी आपका प्रोडक्ट लेकर, जिससे कि हम डिटॉल वगैरह जिससे कि हम शुद्ध कर सकते हैं, उसको स्टरलाइज करके फिर यूज़ करें। और जो मैं ये पत्तियों पत्तियां डंठल से नहीं काट रही हूँ, थोड़ा आगे छोड़ के काट रही हूँ। ये छोटी पत्ती कुछ दिन बाद अपने आप पीली होकर गिर जाएगी। अगर हम डंठल से पास से काटेंगे तो कई बार ये होता है कि वहाँ थोड़ा सा निशान बनेगा या कि घाव बनेगा और वहाँ से फंगल अटैक होने की संभावना है। तो बरसात में खास करके कर रहे हैं। देखिए ये डाल कितनी पतली है। अब जैसे ही मैंने इसकी प्रूनिंग की, पत्तियाँ कम हुई तो पौधे का भोजन बनना कम हो गया और कुछ दिनों के लिए पौधा शॉक में आ जाएगा और उसकी ग्रोथ अपने आप रुक जाएगी। मुझे यही करना है कि इसका ट्रंक तो फूलता रहे, लेकिन मुझे इसको बहुत लंबा नहीं करना, क्योंकि लंबा करेंगे तो इसकी नरम टहनियाँ ढेर सारे पत्ते में वो वजन में नीचे की तरफ लटक जाएंगी और हवा का आवागमन नहीं होगा बीच में, तो ये रूट रॉट का भी कारण बनेंगी। इसके अलावा एक और कारण है जिसके लिए हमें पत्तियां काट देना चाहिए कि अगर पौधे में बहुत सारी पत्तियां हैं, जैसे कि मेरे पौधों में है, घने पौधे हैं, तो पौधा अपनी एनर्जी प्लांट को ग्रो करने में, पत्तियों को हरा भरा करने में ही लगा देता है और फ्लावरिंग कम हो जाती है। अगर आपको अच्छी फ्लावरिंग चाहिए तो आप इस तरह से पत्तियां काट दें। अब मैं आपको एक पेड़ की पत्तियां काट के बता रही हूँ, बाकी की मैं नहीं काट रही हूँ, क्योंकि मुझे ये हरा भरा गुच्छा भी बहुत सुंदर लगता है। भले ही इसमें फूल कम आए, अभी नहीं है लेकिन कुछ दिन बाद आएंगे और बीच-बीच में आते ही रहते हैं। तो कुछ थोड़े से फूल और साथ में ये हरा भरा पत्तियों का गुच्छा मुझे पसंद है। तो ये टोटली आप पर निर्भर करता है कि आपको ये हरियाली पत्तों की पसंद है तो आप इसकी पत्तियां बिल्कुल प्रून नहीं करें। आपको केवल डंडियां चाहिए और ऊपर खिले हुए फूल चाहिए तो आप पत्तियां कम कर दें।
और मेरा मानना ये है कि आप कुछ पत्तियाँ जहाँ से ब्रांचेस दो से तीन भागों में ब्रांचेस बटी हैं, जहाँ से हार्ड प्रूनिंग के बाद कई बारीक बारीक ब्रांचेस निकली हैं, वहाँ जो एक दूसरे को टच कर रही हैं, कुछ पत्तियाँ मैं हमेशा निकालती हूँ जो मैंने कभी आपसे शेयर नहीं किया। आज मैं एक्चुअली कटिंग करने ही आई थी छत पर, तो मैं केवल आज एक पौधे की बता रही हूँ और फिर मैं फिर पानी बरसने लगा और मेरी मेरा ये काम टल गया। तो जब मैं और दूसरे पौधों की करूँगी ना, तब मैं वो लिंक भी आपसे पूरा प्रून किए हुए पौधों का आपसे बताऊँगी। और एक बात कि हमेशा आप लोग कहते हो कि आपके पौधों की शेप बहुत अच्छी है, तो कैसे? तो उसके दो तीन टिप्स हैं कि एक तो देखिए पत्तियां प्रून कर देने से इसकी लेंथ नहीं जाएगी, दूसरे मैं पत्तियां नहीं भी प्रून कर रही हूँ तो भी लेंथ कंट्रोल रहेगी, क्योंकि गमले की साइज़ डेप्थ गमले की ज़्यादा नहीं है। अगर गमले की गहराई डेप्थ आपने ज़्यादा ली है तो जितनी जड़ें नीचे जाएंगी उतनी टहनियाँ ऊपर जाएंगी। अब बरसात का नाइट्रोजन का पान, पानी में नाइट्रोजन मिला, आपने गमला बड़ा ले लिया, वो तेज़ी से डालें ऊपर बढ़ गई, उनमें ढेर सारी पत्तियां आ गईं और एक पत्ते से दूसरे पत्ते के बीच की दूरी बढ़ गई, वो लचीली टहनियाँ लटक गई, नीचे की तरफ झूलने लगी। फिर आप अभी बरसात के समय तो प्रूनिंग करेंगे नहीं, क्योंकि रूट रॉट का, ब्रांच रॉट का डर रहता है। तो आप प्रूनिंग करेंगे तब कि या तो फरवरी मार्च में करेंगे या फिर आप इसमें करेंगे बरसात बंद होने के बाद, सितंबर अक्टूबर में भी। हालांकि सितंबर अक्टूबर में ठंड आ जाती है तो ये डॉर्मेंसी में चला जाता है, फिर इसका ग्रोथ बहुत अच्छी नहीं होती। तो अब वो पतली टहनियाँ आपको पूरे मार्च तक झेलनी पड़ेंगी। तो आप गमले की साइज़ पर भी विशेष ध्यान दें। गमले की साइज़ चौड़ाई कितनी भी ले लें, गहराई कम लेंगे तो आपका Adenium ऊपर तक नहीं जाएगा, ऊंचा नहीं जाएगा। और फिर आप जैसे जैसे उनकी उम्र होती जाएगी, साल दर साल साइज बढ़ाते जाएंगे। मैं आपको एक और अपना प्रमाण दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने बड़े पॉट में लगाया, तो बड़े पॉट में होने की वजह से इसकी पतली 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 टहनियाँ काफ़ी ऊंची हो गई और पत्तों के भारी वजन से नीचे की तरफ फैल गई हैं। देखिए आप, सीधा ऊपर नहीं जा रहा है पूरा, आपको इसका ना ट्रंक दिख ही नहीं रहा, आपको दिखाएगा नहीं, पूरे पत्ते नीचे की तरफ झुक गए हैं। तो बस मैं इसकी सारी पत्तियां हटाऊंगी और जब भी जो भी करूंगी वो भी मैं आपसे शेयर करूंगी। तो इस प्रश्न का उत्तर आपको मिल गया होगा कि क्यों पत्तियां प्रून करना है, और यदि आपको ऐसा हरा भरा पौधा लग रहा है तो बिल्कुल भी कोई ज़रूरत नहीं है आपको प्रून करने की, बस उतनी पत्तियां हटा दें कि हवा आती जाती रहे।
तो कैसी लगी आज की ये जानकारी, कैसा लगा वीडियो और कैसे लगे Adenium? और हाँ, आप लोग भी क्या पत्तियों की प्रूनिंग करते हैं ये भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।